ये कुछ cars हैं हर सेगमेंट में जो अगर 2024 में आप परफेक्ट गाड़ी चाह रहे हो तो आप इन पे जा सकते हो। भाई इसमें बहुत सारी गाड़ी आ जाती हैं, तो इसमें ना बताना बड़ा ट्रिकी है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया था मैं कि भाई यार कौन सी गाड़ी को इसमें बेस्ट पे हम रख सकते हैं। So good morning guys, welcome back to channel and hope करते हैं आप सभी बढ़िया होंगे। तो भाई आज का जो हम वीडियो बनाने वाले हैं, आज का वीडियो बनाएंगे 2024 में ऐसी गाड़ियां जो Perfect Cars हैं हर सेगमेंट में, तो कौन-कौन सी हैं और हमें जब कार ख़रीद रहे हैं तो किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और क्या-क्या चीज़ें हमें मतलब गाड़ी के अंदर देखनी चाहिए। तो कुछ चीज़ें हैं जो क्या हमारे लिए ना इम्पोर्टेंट होती हैं। जब भी हम कोई गाड़ी लेने जाते हैं तो हमारे माइंड में कुछ रहता है कि भाई मुझे अपनी गाड़ी में ये चीज़ चाहिए, मुझे अपनी गाड़ी में ये चीज़ चाहिए। तो यहाँ पे मैं पांच चीज़ें डिस्कस करूँगा जो एक गाड़ी में आपको चाहिए ही चाहिए आज की डेट में 2024 की अगर हम बात करते हैं तो जिस तरह का ट्रैफिक हो गया है रोड्स पे, उन सब चीज़ों को देखते हुए सबसे पहली चीज़ भाई गाड़ी में इंजन, आपको रिफाइंड इंजन चाहिए गाड़ी में। सेकंड चीज़ आफ्टर सेल सर्विस, मतलब गाड़ी की सर्विसिंग वगैरह आपको इजीली मिल जाए, बहुत ज़्यादा उसके लिए धक्के ना खाने पड़े, परेशान ना होना पड़े। और तीसरी चीज़ हम बात करेंगे सेफ्टी की, जो कि एक इम्पोर्टेंट चीज़ है आज की डेट में। जिस तरह के रोड हादसे होते रहते हैं तो उस हिसाब से हमें सेफ्टी भी अब जो है गाड़ी में ज़रूर देख के चलना पड़ता है, क्योंकि हम तो सही चल रहे हैं, पता नहीं होता सामने वाले का, हमें नहीं पता होता वो किस मूड में आ रहा है। तो इसलिए ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, इसे आप हमेशा कंसीडर करो जब भी आप नई गाड़ी खरीद रहे हो तो। इसके बाद में हम बात करेंगे माइलेज की। तो बहुत से लोगों को ये कंसर्न रहता है, और जैसे क्या डीजल पेट्रोल के प्राइसेस हाई हो रहे हैं, तो सभी को चाहिए एक अच्छे माइलेज वाली गाड़ी जिसमें मतलब ठीक ठाक माइलेज मिले, बहुत ज़्यादा उनकी जेब पे भारी ना पड़े वो गाड़ी चलाना। और पांचवी चीज़ जो हम बात करने वाले हैं वो है भाई रीसेल वैल्यू। कल को आपको मतलब 2 साल या 3 साल या 5 साल के बाद वो गाड़ी बेचनी पड़ जाए, चाहे किसी भी कंडीशन में आप बेच रहे हो, तो आपकी गाड़ी ना इजीली सेल हो जाए बहुत जल्दी। मतलब ऐसा होता है कुछ गाड़ियों के ना कस्टमर ही नहीं मिलते हैं, वो उनको ख़रीदना ही नहीं चाहते हैं लोग सेकंड हैंड गाड़ियों को उनको, तो उस गाड़ी की रीसेल वैल्यू भी ठीक ठाक होनी चाहिए। कल को इमरजेंसी कुछ पड़ती है तो आप उसे सेल कर सको। तो ये कुछ पांच चीज़ें हैं जो मैं मान के चलता हूँ एक गाड़ी में आपको चाहिए ही चाहिए। तो चलो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो, और इसमें सारा कुछ डिटेल में बात करते हैं। हैचबैक की भी बात करेंगे हम, कॉम्पैक्ट एसयूवी की भी बात करेंगे और मिड साइज एसयूवी की भी बात करेंगे। तो सारी गाड़ियों की बात करेंगे। और एसयूवी गाड़ियों पर जाने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि वहाँ पे फिर सारा खेल हो जाता है पैसे का। वहाँ पे तो आप पैसा फेंको, कुछ भी चीज़ आप ले सकते हो।
तो इसलिए हम केवल मिड साइज एसयूवी तक ही इस वीडियो में बात करने वाले हैं। कौन-कौन सी ऐसी गाड़ियां हैं जो आपको बेस्ट रहेंगी आपके लिए, जिनमें ऑलमोस्ट सारी पांचों चीज़ें फुलफिल हो जाती है, कहीं पे एक ना एक कमी रह जाती है। देखो होता क्या है ना, हर कंपनी में हर आपकी चीज़ पूरी नहीं मिलने वाली। किसी के इंजन बहुत रिफाइन है तो उसमें आपको सेफ्टी नहीं मिल रही, किसी में सेफ्टी मिल रही तो उसमें इंजन रिफाइन नहीं मिल रहा, या फिर उसमें आपको सर्विस नहीं मिल रही, या फिर आपको रिसेल वैल्यू नहीं मिल रही। तो कहीं ना कहीं एक, एक या दो चीज़ आपकी कहीं ना कहीं मिसिंग रहती है हर कंपनी में। तो चलो देखते हैं फिर भी कौन सी गाड़ियाँ फिट बैठ सकती हैं पांचों चीज़ों में। तो जी सबसे पहले बात करते हैं Hatchback cars की। तो Hatchback cars में जी बहुत सारे ऑप्शन हैं अपने सामने। देखिए मारुति सुजुकी की आ जाती हैं, ह्युंडई की आती है और टाटा की आती है। तो सबसे नंबर वन पे जो मैं मान के यहाँ पे सजेस्ट करूँगा ये सारी चीज़ें देखते हुए, तो भाई मुझे जो नंबर वन पे लगती है वो लगती है टाटा टियागो। टाटा टियागो पे आप जाओ, उसमें आपको इंजन भी रिफाइन मिल रहा है, आज की डेट में बहुत रिफाइन इंजन है। और दूसरा उसमें आपको जो सेल सर्विस है वो भी पहले से अब ठीक हो चुकी है। अगर आप रह रहे हो मेट्रो सिटी में तो आपको दिक्कत नहीं होने वाली। हाँ, अगर थोड़ा इंटीरियर में गांव में हो तो वहाँ पे थोड़ी बहुत आपको दिक्कत हो सकती है आफ्टर सेल सर्विस की। दूसरा, इस गाड़ी का सेफ्टी भी बहुत अच्छी मिल जाती है, माइलेज भी आपको ठीक मिलता है इस गाड़ी में, अच्छा ठीक माइलेज निकालती है ये गाड़ी। और अगर रिसेल वैल्यू की बात करें तो इस गाड़ी की रिसेल वैल्यू भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ये नहीं है कि भाई सेल ही नहीं हो रही है। और काफ़ी लंबा प्रोडक्ट है, मतलब काफ़ी टाइम से मार्केट में है, तो आप आराम से इस पे जा सकते हो। सेकंड नंबर पे मैं मारुति सुजुकी की स्विफ्ट बताऊंगा। टाटा टियागो में केवल एक आपकी आफ्टर सेल सर्विस वीक है, बाकी सारी चीज़ें अच्छी हैं। और मारुति सुजुकी स्विफ्ट जो है उसमें आपकी केवल एक सेफ्टी वीक है, सेफ्टी उसमें कम मिल रही है आपको, लेकिन बाकी सारी चीज़ें जो है आपको आराम से फुलफिल हो रही हैं। तो सेकंड नंबर पे आप जा सकते हो स्विफ्ट पे। थर्ड गाड़ी ह्युंडई की ग्रैंड आई टेन नियोज, उस पर भी आप आराम से जा सकते हो। सेफ्टी का यहाँ पे भी कंसर्न है, सेफ्टी इसमें भी नहीं मिलेगी, बट हाँ आप रह रहे हो किसी इंटीरियर एरिया में, मतलब गांव देहात के एरिया में हो, तो भाई स्विफ्ट और आई टेन पे आप आराम से जा सकते हो। बाकी इसके बाद ऑप्शन तो और भी खुले हुए हैं, जैसे बलेनो पर जा सकते हो, या फिर अगर बजट और कम है तो मारुति सुजुकी की अल्टो के टेन पे भी आप आराम से जा सकते हो। थोड़ा सा कंसर्न इसमें यहाँ पे सेफ्टी वाला रहता है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब इसके बाद करते हैं अगले सेगमेंट की बात। तो अगला जो सेगमेंट है वो है भाई कॉम्पैक्ट एसयूवी वाला आ जाता है। बहुत ही ब्रॉड आज की डेट में ये जो सेगमेंट हो गया है, बहुत सारे ऑप्शन इस सेगमेंट में अब हैं। एक टाइम था जब इस सेगमेंट को कोई जानता भी नहीं था, लेकिन जब से ये निकाला है तो हैचबैक वाला सेगमेंट कम हो गया, जबकि पहले वो ज़्यादा होता था। हैचबैक में बहुत ऑप्शन होते थे, लेकिन अब वो कम हो गया है, हैचबैक में ऑप्शन बहुत कम है।
और जो ये वाला सेगमेंट है कॉम्पैक्ट एसयूवी वाला, भाई इसमें बहुत सारी गाड़ियाँ आ जाती हैं। तो इसमें ना बताना बड़ा ट्रिकी है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया था मैं कि भाई यार कौन सी गाड़ी को इसमें बेस्ट पे हम रख सकते हैं। फिर भी मैंने सारी चीज़ें देखी तो मैंने नंबर वन पे जो रखी है वो रखी है भाई मारुति सुजुकी की ब्रेजा। फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग भी इसमें आपको मिल जाती है, इंजन भी रिफाइन है, पेट्रोल भी मिलता है, सीएनजी भी मिल जाएगा आपको, माइलेज भी अच्छा मिलता है। और अगर हम बात करें आफ्टर सेल सर्विस की तो वो भी अच्छी है और रीसेल वैल्यू तो इसकी है ही है अच्छी। तो इसलिए फर्स्ट नंबर पे भाई मैंने ये गाड़ी रखी है। सेकंड नंबर पे मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पे टाटा मोटर्स की नेक्सन, उस पर आप जा सकते हो आराम से अगर आपका बजट वहाँ तक अलाउ करता है तो। और इसमें आपको ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ठीक मिलेंगी, केवल आफ्टर सेल सर्विस जो है वो थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। वही प्रॉब्लम जो टियागो के साथ वही इसके साथ आपको मिलेगी। तो मेट्रो सिटी में अच्छे से मिल जाएगी, बट हाँ थोड़ा सा गांव देहात के एरिया में आपको परेशानी झेलनी पड़ जाएगी। थर्ड नंबर पे Hyundai की वेन्यू और सोनेट, दोनों में से आप कोई सी पे भी जा सकते हो। दोनों गाड़ियों में सेम इंजन मिलते हैं और दोनों ही गाड़ियों में सेम तरह की ऑलमोस्ट बिल्ड QUALITY मिलती है। इंजन दोनों गाड़ियों के अच्छे हैं, no doubt. After sale service भी अच्छी मिल जाती है आपको। सेफ्टी थोड़ा सा इन गाड़ियों में आपको कंसर्न रहेगी, सेफ्टी का थोड़ा सा रहता है भाई प्रॉब्लम इनके साथ में। तो थर्ड नंबर पे इन दोनों गाड़ियों पे से आप कोई सी एक पे जा सकते हो। फोर्थ पे मैं टाटा पंच आपको करूँगा, अगर आपका बजट और नीचे है तो टाटा पंच पे आप जा सकते हो। पूरी कॉम्पैक्ट भी नहीं है, मिनी एसयूवी उसको बोलते हैं। और फिफ्थ नंबर पे मैं बोलूँगा आपको Hyundai की एक्स्टर, तो इस गाड़ी पे भी आप आराम से जा सकते हो। इसके बाद सिक्स नंबर पे आप महिंद्रा की बोलेरो नियो पे जा सकते हो। बजट थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, हाँ रियर व्हील ड्राइव की वजह से वो गाड़ी बहुत परफेक्ट हो जाती है हिल्स में, तो इस पे भी आप आराम से जा सकते हो। अब X U V three double O का जो है अभी फेसलिफ्ट आने वाला है, ये ऑप्शन सातवें नंबर पे मैं आपको बता रहा हूँ। आफ्टर सेल सर्विस कम रहेगी, बूट स्पेस की इस गाड़ी में आपको प्रॉब्लम लगती है थोड़ी सी, और बिल्ड QUALITY वगैरह हाँ इस गाड़ी की बहुत अच्छी है। तो फेसलिफ्ट आ जाएगा तो हो सकता है इसका प्राइस भी और ज़्यादा थोड़ा सा बढ़ जाए, तो इसलिए मैंने अभी इसको ना सेवन नंबर पे एज ए ऑप्शन रखा है। बाकी जब ये गाड़ी आती है तो उसके बाद देखते हैं भाई क्या क्या प्राइस रहने वाले हैं फेसलिफ्ट आने के बाद में और क्या इस पर चेंजेस मिलेंगे हमें। अब इसके अगले सेगमेंट पे चलते हैं, मिड साइज एसयूवी जो आती हैं, जिसमें क्या सेल्टोस हो गई, क्रेटा हो गई, बहुत सारी गाड़ियों के ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास सामने है, ग्रैंड विटारा हो गई। तो भाई यहाँ पे अगर हम बात करें फर्स्ट नंबर पे, तो मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा आपको Hyundai Creta। बिल्ड QUALITY का कंसर्न रहेगा इसमें आपको, जो अगर पुरानी वाली क्रेटा थी उसके हिसाब से हम देख के चलें तो ऑलमोस्ट थ्री स्टार उसने लेके आ गई थी, लेकिन वो टू स्टार ही थे, एक पॉइंट भी कम होता है तो टू स्टार हो जाते हैं एकदम।
तो इसलिए जो सेफ्टी है वो थोड़ा सा कंसर्न है इस गाड़ी का। बाकी ओवरऑल हम देखें तो भाई गाड़ी लुक वाइज अच्छी है, इंजन भी अच्छे हैं इस गाड़ी के। और सेकंड नंबर पे आप जा सकते हो किया की सेल्टोस पे। ये गाड़ी भी आज की डेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है इंडियन मार्केट में। और जैसे क्या किया ने अपना मतलब अपने आप को आगे बढ़ाया है ना, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने चेंज करी हैं मार्केट के हिसाब से, तो जी उस हिसाब से आप किया सेल्टोस पे भी जा सकते हो। सेफ्टी का इसमें भी कंसर्न है, बट हाँ इंजन वगैरह इस गाड़ी के भी काफ़ी अच्छे मिलेंगे आपको। इसके बाद मैं सजेस्ट करूँगा आपको होंडा एलिवेट। पेट्रोल में खाली ये गाड़ी मिलने वाली है आपको, लेकिन अगर हम बात करें इसके इंजन की रिफाइन की या फिर बिल्ड क्वालिटी की या रिसेल वैल्यू की या फिर किसी भी चीज़ की, तो आराम से इसमें सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। केवल ड्रॉबैक इसका एक यही रहेगा कि इसमें आपको इंजन ऑप्शन एक ही मिल रहा है, माइलेज इस गाड़ी का आपको थोड़ा कम मिलने वाला है, तो इसलिए मैंने इस गाड़ी को रखा है थर्ड नंबर पे। फोर्थ नंबर पे मारुति सुजुकी की ग्रैंड विटारा, उस पर भी आप जा सकते हो। थोड़ा सा आपको अंडर पावर लगेगी अगर आप जा रहे हो 1.5 लीटर माइल्ड हाइब्रिड के साथ में, तो तो वहाँ पे आपको पावर का थोड़ा सा उसमें लगेगा प्रॉब्लम, क्योंकि वो इंजन बहुत सारी गाड़ियों में चल रहा है। इंजन नो डाउट रिफाइन है, बट जो पावर है वो थोड़ी वहाँ पे इंक्रीज करनी चाहिए गाड़ी के साइज के हिसाब से, तो इसलिए मैंने ये गाड़ी रखी है फोर्थ नंबर पे। इसके बाद आप टाइगन और कुशाक दोनों में से कोई सी गाड़ी पे भी जा सकते हो। हाँ, इन गाड़ियों में आपको जो प्रॉब्लम रहेगी, एक तो थोड़ा माइलेज की प्रॉब्लम रहेगी और दूसरा जो प्रॉब्लम रहेगी वो रहेगी रिसेल वैल्यू। इन गाड़ियों की रिसेल थोड़ी कम है अगर हम कंपेयर करें दूसरी कार से, तो तो इसलिए आप इन पे भी जा सकते हो। बट हाँ, इनमें ये जो जो चीज़ें आपको लंबे टाइम के लिए गाड़ी चाहिए तो आराम से जा सकते हो इस गाड़ी पे। और सेल करने के पर्पज़ से जा रहे हो तो भाई फिर ठीक है, फिर ग्रैंड विटारा पे चले जाओ या फिर और कोई सी गाड़ी आप देख सकते हो, क्रेटा देख सकते हो, पर इनको अवॉइड कर सकते हो वहाँ पे। सो गाइज, ये कुछ cars हैं हर सेगमेंट में जो अगर 2024 में आप परफेक्ट गाड़ी चाह रहे हो तो आप इन पे जा सकते हो। पूरी तो परफेक्ट नहीं है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी में कुछ ना कुछ कमी मिलती है। किसी की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है तो किसी का इंजन अच्छा है, किसी की रिसेल वैल्यू अच्छी है तो किसी का आफ्टर सेल सर्विस कम है। ये मतलब ग्राफ ऊपर नीचे चलता रहता है। बट हाँ, फिर भी आप अपनी नीड के हिसाब से इन गाड़ियों को कंसीडर कर सकते हो। जहाँ पे आप सिटी में ड्राइव कर रहे हो तो भाई ठीक है, आपको हल्की बिल्ड क्वालिटी है वो भी चल जाएगा, माइलेज अच्छा चाहिए। आपकी हाईवे ड्राइव है तो भाई आपको नई बिल्ड क्वालिटी तो इम्पोर्टेंट है ही है वहाँ पे, तो आप हाईवे के हिसाब से कंसीडर कर सकते हो। या फिर आपको चाहिए भाई नहीं सिटी और हाईवे दोनों, तो आप कोई सी ऐसी गाड़ी देख सकते हो जिसमें कि दोनों ऑप्शन मिल रहे हैं। हाँ, माइलेज वगैरह के साथ आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो उसमें। तो इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हो अपनी गाड़ी अगर 2024 में आप गाड़ी खरीदने का प्लान बना रहे हो इन सारे सेगमेंट में। तो होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करके बताना और सब्सक्राइब करना अगर अभी तक नहीं किया है चैनल। तो मिलते हैं अगले ऐसी किसी वीडियो में। Till then take care, bye bye.